मॉस्को में जो हुआ सब अचानक हुआ। नमस्कार, मैं हूं सौभाग्य गुप्ता और आप देख रहे हैं HS News. बीते कुछ समय से रूस में जो कुछ हो रहा है उससे ये स्पष्ट हो गया है कि रूस के संविधान में बड़े बदलाव करके राष्ट्रपति vladimir putin ने परिवर्तन का दौर शुरू कर दिया है। दरअसल रूस के राष्ट्रपति vladimir putin ने संविधान में बड़े सुधारों का प्रस्ताव रखा। उनके इस प्रस्ताव के बाद रूस के प्रधानमंत्री dmitry medvedev और उनकी पूरी कैबिनेट ने इस्तीफा दे दिया। dmitry medvedev ने कहा कि राष्ट्रपति पुतिन के इन प्रस्तावों से सत्ता संतुलन में काफी अहम बदलाव आएंगे। पुतिन ने अपने संबोधन में संविधान में बदलावों का प्रस्ताव रखा था, जिसमें संसद के निचले सदन को प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल को नियुक्त करने का अधिकार देने जैसे कई बड़े बदलावों की बात शामिल है। रूसी संसद के निचले सदन ड्यूमा ने पुतिन के इस प्रस्ताव पर भारी बहुमत से मुहर भी लगा दी है। मेदवेदेव को पद से हटाकर संविधान में बड़े बदलाव करके पुतिन ने परिवर्तन का दौर शुरू कर दिया है। 2021 तक रूस में नई राजनीतिक व्यवस्था और नए पुतिन सामने आ जाएंगे। हालांकि मेदवेदेव पुतिन के करीबी सहयोगी माने जाते हैं। साल 2012 से मेदवेदेव रूस के प्रधानमंत्री हैं और राष्ट्रपति vladimir putin के करीब रहकर काम किया करते थे। वो साल 2008 से 2012 तक रूस के राष्ट्रपति भी थे। रूसी खुफिया एजेंसी के टॉप जासूस रहे पुतिन कभी प्रधानमंत्री रहे थे। आज वो लगातार चार साल से रूस के राष्ट्रपति के पद पर काबिज हैं। अब अचानक आया रूस की सरकार का ये बदलाव और ये इस्तीफा हैरान करने वाला है। सवाल ये उठता है कि आखिर पुतिन ने ऐसा क्यों किया, उनका पूरा प्लान क्या है और वो आगे क्या करने वाले हैं। हालांकि इस बारे में तो अभी साफ तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता है, पर माना जा रहा है कि राष्ट्रपति के रूप में पुतिन का चौथा कार्यकाल 2022 में खत्म होगा और मौजूदा संविधान के नियमों के मुताबिक वो अगली बार राष्ट्रपति नहीं हो सकते हैं। इसलिए अगर रूस के संविधान में ये बदलाव लागू होते हैं तो राष्ट्रपति पुतिन सत्ता में लंबे समय तक एक बड़े पद पर बने रह सकते हैं। इस नई घोषणा के बाद ये साफ हो गया है कि रूस की राजनीति में अभी उनकी भूमिका बनी रहेगी। पुतिन रूस में 20 साल से भी ज्यादा समय से शीर्ष नेतृत्व संभाल रहे हैं, जो जोसेफ स्टालिन को छोड़कर किसी भी दूसरे रूसी या सोवियत नेता के कार्यकाल से लंबा है। रूस में पुतिन का ये वर्चस्व रातों रात नहीं हो गया है। पुतिन ने बड़े सुनियोजित तरीके से अपनी ताकत बढ़ाई है।
पूर्व राष्ट्रपति बोरिस येल्तसिन ने अस्वस्थ होने की वजह से 31 दिसंबर 1999 को जब अचानक अपने इस्तीफे की घोषणा कर दी, तब पुतिन ने अंतरिम राष्ट्रपति के तौर पर सत्ता संभाली थी। फिर मार्च 2000 में जनता ने राष्ट्रपति के तौर पर उन्हें चुन लिया। सत्ता में आने के कुछ दिन बाद ही पुतिन ने मीडिया पर नियंत्रण कायम करना शुरू कर दिया। पुतिन ने राष्ट्रवाद, सेना और धर्म को बढ़ावा देते हुए महान रूस की छवि बनाने की कोशिश की, साथ ही प्रॉक्सी ऑपोजिशन भी खड़ा कर दिया। उन्होंने बाकी विपक्षी दलों से भी काम चलाऊ रिश्ते बनाए रखे। चलिए अब जानते हैं कौन है रूस के नए पीएम। रूस की राजनीति में तिरपन साल के मिखाइल मिशुस्तिन का कद बेहद मामूली रहा है। मिशुस्तिन रूस की फेडरल टैक्स सर्विस के प्रमुख रह चुके हैं। उन्हें अर्थव्यवस्था मामलों में काफी अनुभवी माना जाता है। रूस के टैक्स विभागों में कई महत्वपूर्ण पदों पर रहे हैं और साल 2010 में उन्हें रूस की केंद्रीय टैक्स सर्विस का प्रमुख बनाया गया। रूस की टैक्स प्रणाली को दुरुस्त करने में उनका अहम रोल रहा है। मिखाइल रूस की आइस हॉकी फेडरेशन में सीनियर मेंबर भी हैं और पुतिन की नाइट हॉकी लीग में भी खेलते रहे हैं। मिशुस्तिन पर भ्रष्टाचार के भी आरोप लगे, लेकिन साबित नहीं हो सके। बने रहिए HS News के साथ। हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।